हलो फ्रेंड विल्कम टो मैं चैनल छोटी सी रह सुई आज मैं आप सभी के लेके आई हूँ मार्केट के जैसा ही मोती चुर के लड़ू की रेसिपी आप घर की कड़ाही में बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं लेकिन क्या क्या प्रॉब्लम आती है इसे बनाने में वह मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगे क्योंकि मुझे भी काफी सारी जीजे फेस करनी पड़ी है इतना परफेक्ट लड़ू बनाने के लिए तो आप इस वीडियो को पूरा जूर देखेगा चलिए इससे बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो चीनी लिया है जिसमें घर के ही गलास से डेर गलास पानी डाला है 200 ग्राम बेसन के लिए आधा किलो चीनी लगेगा जितना आप बेसन लिजएगा उसका दुगना आपको चीनी लगेगा इस बात का ध्यान रखेगा इसका हम हम चासनी बनाएंगे तो medium flame पे आप इसकी चासनी बनाने के लिए से रख दे बिच बिच में चलाते रहें जब तक हमारी चासनी बनती है तब तक हम better ready कर लेते हैं बेशन का घोल तो यहां पे 500 gram मैंने बेशन लिया है इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका घोल बना लेते हैं यहां पे धियां रखने वाली बात यह है कि बेशन आपका बारिक वाल एकदम होना चाहिए मोटी वाली नहीं होनी चाहिए इसको हम अच्छे से mix करेंगे इसमें कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए इसमें लगभग 300 ml के असपास पानी गया है आपको थोड़ा बहुत कम जादा लग सकता है इसका बैटर हमें नहीं बहुत जादा गाड़ा नहीं बहुत जादा पतल बनाना बिल्कुल इस तरह का बैटर होना चाहिए इसके बाद हम अपनी चासनी को देख लेते तो चासनी भी लगभग 6-7 नेर तक पक गया है एरेडी हो गया है इसमें कोई भी तार हमें नहीं चाहिए और अगर आपकी चासनी गंदी है तो इसमें थोगा साथ दूड डालके साफ कर लें उसको उपर का जो भी गंदी गिरेगा उससे निकाल के हटा लें चासनी में बस हलकी से चिपची पाहट होनी चाहिए इतना ही आपको ध्यां रखना है अगर ज्यादा चासनी पक जाएगा तो आपका जो लड़ू है उसमें ठंडा होने के बाद जम जाएगा चीनी जो खाने में अच्छा नहीं लगता है अब हमें इसमें डाल देंगे फूट कलर तो आप कोई भी कलर डाल सकते हो औरेंज कलर या यलो वाला जो भी लड़ू बना रहे हैं अच्छे से मिक्स करें और गैस को बन करके चासनी को अलग साइब में रख दे हमने कडाही लिया है तो घर का जो भी सबसे बड़ी कडाही उसे ले गाल और इसमें मैं एक किलो गी डाल रही हूं गी या तेल बुआ झाल जालेगा तभी बुन्दी बहुत अच्छे से बनेगी यहां पर मैं एक किलो घी डाल हूं आप से यह आपको बदाती हूं कि यह पर कौन कौन जीजों की जुरत पड़ेगी तो यह चाहिए हम बारिक वाली छनी जैसी पल्टा जिससे छोटी छोटी जो हमारी बूंदी रहेगी वो बहुत ही आसानी से तेल से निकाल सकते हैं यह हमारी बड़ी बूंदी के लिए पल्टा होता है जिससे मोटी मोटी बूंदी बनती है तो इससे छोटी वाली मोटी चुरकी बूंदी नही तो आज मैं इसे से बनाऊंगी तो यहां पर और भी बहुत सारा सेटिंग करना पड़ता है तो कडाही से उचा आपको डबा और कुछ भी रखना रहेगा यहां पर मैं नीचे केक का मैं मोल्ड रख रही उसके उपर एक डबा रख रही और इसके उपर हम अपने पल्टे को र पना सकते हैं यहां बहुत बारी फला लेकिन नहीं बहुत धूरे-धूरे अभी इसके ठोक रही हूं पर इसके तोड़े से बड़े साइथ की पहली बार में आपको डर लगेगा कि हां किसी इसाफ़ से ठोकना है तो यह देख रहे हैं थोड़ी सी बड़ी बूंदी बनी है तो ये गलती आपके साथ में भी हो सकता है और दूसरी बार में मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ कि मैंने थोड़ा सा और दम लगाया फटा-फट मैंने ठोका तो इससे थोड़ी से छोटी बनी है यहाँ पे ठोकना बहुत जादा एक टेकनिकल तरीका है कि आपको किस तरह से ठोकना है इसकी भी बुंदी गोल गोल बनी है लेकिन थोड़ी सी बड़ी बनी है देख सकते हैं लेकिन तीसरा जो तरीका में आपको बताऊंगी उसी से आपकी बुंदी एकदम बारिक बनेगी जैसे मार्केट में बनती है आपको सबसे जादा बुंदी बनाने में इस पल इस बूंदी को आप अच्छे से ट्राइ कर लें जब तक क्रिस्पी ना हो जा उसके बाद आप इसे निकालें तो इसी तरीके से आपको बूंदी को बनाना है आप देख रहें बूंदी कितनी चोटी चोटी बनी है जितने फोर्स से मतलब आपका जो पल्टा उपर नीचे दो केक के मोल लगे थे उसके बाद मैंने डबबा डाला है इसके बाद और अच्छे से पकड़ने के बाद मैंने फोर्स से इसको ठोका तब जाके उतनी बारिक बनी है यह हमारा पहला वाला था जिसमें मैंने हलका सा कम फोर्स से ठोका था तो इतना गोल गोल भी नहीं बने दूसरे बाद में थोड़ा सा मैंने फोर्स लगाया तो अच्छे गोल गोल बने लेकिन इतनी बारिक नहीं बनी जितनी मार्केट महती है और यह तीसरा तरीका जिसमें अच्छे से हमने उसको फोर्स के साथ में ठोका और यह देख रहें कितनी मोती जैसे छोटी-छोटी बनी पर दोई नहीं है अब अपना चासनी ले ले लेंगे तो चासनी को हम गरम करेंगे क्योंकि इस बुदी को भी आप पकाना जरूरी होता है वैसे ही नहीं बनता है जब जब चासनी गरम हो जाईगे उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके अपने बुर्णी को इसलिए मैंने आपको बोला था कि चासनी को बहुत जादा पहले नहीं पकाईएगा क्योंकि इस टाइम पर भी चासनी पकती है अगर पहले से जादा पकी होगी तो आपका जो चीनी है वो जादा पक जाएगा जिसके कारण आपका जो लड़ू है उतना जादा जूसी नहीं बनेगा ज़र ठंडा होने के बाद उसमें चीनी जमने लगेंगे वो थोड़ा हाड बनेगा तो यह गलती आपको नहीं करनी है आपको अच्छे से ध्यान रखके पकानी है इसे देख रहें कलर चेंज हो गया है हलका सा यह जूसी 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 ऐसा दिख रहा है अब हम ग इसमें पूरे अच्छे से पूंदी ने पी लिया है फिर भी चासनी बच गई है तो आप इसको छनी पे रखके एक्स्ट्रा चासनी को निकाल सकते हैं और इसे हम अब परात में निकाल लेते हैं अभी यह थोड़ा गरम है इन बातों का ध्यान जरूर दिजेगा इस लड़ अब मैं इसमें डारी हूं खरवुजे के बीज तो आप इसमें ड्राइफुर्ट बहुत बारी बारी कट करके डाल सकते हैं इलाइची पॉर डाल सकते हैं मैं यहां पर रोज ऐसन डार रही हूं फ्लेवर के लिए इसको बहुत अच्छे से मिक्स करें अब हम इसके किया उसके बाद मैं दोनों हातों से इसको राउंड सेथ दे रही हूं और उसके बाद मैं एक हाथ से थोड़ा सा घुमारी जिससे जहां पर भी थोड़े उपर नीचे रहे वह अच्छे से राउंड हो जाए तो इस तरह से मैं लड़ू बनाती हूं देखरें एकदम मोती जैसे चमकीले लड़ू बने हैं यह और आपको भी इसी तरीके से सभी लड़ू को इकवल साइज में बनाना है एक जैसे साइज में बनाना है यह लड़ू मार्केट से भी जादा अच्छी बनी है यह गारेंटी है बस जो जो मैंने बाते बोली है उसको आप धियान में हो जाती है तो इसी तरह से मैंने सभी लड़ू को बना के ले लिए हैं 500 ग्राम बेशन में लगभग हमारे एक किलो के आसपास से लड़ू बनाए थोड़ा ज्यादा ही बनेगा कम नहीं बनेगा इसको मैं आपको तोड़ के दिखाती कितना ज्यादा सुंदर है अंदर से बिल से बेले मेले